हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप? स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल cric11forecast पे। इस वीडियो में हम बात करेंगे LBG versus BLD full stats plus info, यानी लेदरबैक जायंट्स और ब्लू डेविल्स के बीच में जो आज आपको मैच खेला जाता दिखेगा trinidad t10 से। दोस्तों यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा इस मैच की जो इन्फॉर्मेशन है वो बिल्कुल ही कम अवेलेबल है, लेकिन मैंने आपको मैक्सिमम इन्फॉर्मेशन दी है। जितनी मैं इन्फॉर्मेशन दूंगा वो आपको कोई भी नहीं दे पाएगा। मैच रिस्की रहेगा because normally क्या होता है, जैसे विंसी t10 थी कैरिबियन की, सेंट लूसिया t10 थी, कुछ ड्राफ्ट वगैरह था जिससे हमें पता रहता था यार अच्छा ये प्लेयर को पिक किया जा रहा है तो ये प्लेयर बेहतर है, कुछ तो बात होगी, सब चीज़ एक्सप्लेन्ड होती थी। यहाँ पे घंटा कुछ एक्सप्लेन नहीं है, सारा इन्फॉर्मेशन खुद निकालना है। और उस पर भी आपको बता दूं कि बल्लेबाजी क्रम तो श्योर ही नहीं है। मैं ये मैच से वीडियो के पहले मिनट में ये चीज़ बोल रहा हूँ क्योंकि आप मैच के बाद ये बोल सकते हो कि पीयूष भाई ये प्लेयर ओपनिंग पे आ गया, ये तो सोचा ही नहीं था। ये हो सकता है इस मैच में, लेकिन ग्रैंड लीग के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही अच्छा मैच बन सकता है। सबसे पहले दोस्तों जो लोग हमारे वीडियो की डिस्क्रिप्शन या टॉप के कमेंट से टेलीग्राम में नहीं जुड़े, जुड़ जाओ। वीडियो की डिस्क्रिप्शन टॉप के कमेंट में लिंक है, ऑलरेडी बताया। यूट्यूब पे सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दो। आपको 4000 वाला लाइक एम दिया था, आपने किया, साथ ही मैंने वीडियो रिकॉर्ड करना स्टार्ट कर दिया। सो अब दोस्तों ये चीज़ आपको बता दूं कि सारे मैचेस जो इस टूर्नामेंट के Brian Lara cricket stadium Trinidad Tobago में होंगे। और आपको बता दूं यार ट्रैक तो अच्छा है, रन्स बनने चाहिए, प्लस t10 matches है, यहाँ आप 100 का स्कोर एक्सपेक्ट कर सकते हो। बट कई बार वेस्ट इंडीज़ की विकेट थोड़ी स्लो निकलती है, तो इंटरेस्टिंग रहेगा पिच कैसी है देखना। फर्स्ट डे हम देखते हैं कैसा जाएगा। और मैं आपको बताऊंगा कि इस मैच में अगर आप इस मैच से ज़्यादा इस टूर्नामेंट में मैं कहना चाहूँगा खेलना चाहते हो तो आज के तीनों मैच आपके लिए देखना सबसे बड़ा एनालिसिस है, जो कि काम मैं करूँगा। मैं ये तीनों मैचेस फुल देखने वाला हूँ जो आज t10 के, क्योंकि यहीं पे आपको हर चीज़ पता लगेगी कौन कैसा खेलता है, कौन क्या करता है, ठीक है। तो यहाँ पे एलबीजी की प्रोबेबल 11 आपको बता रहा हूँ। सबसे ऊपर निकोलस पुरान है, निकोलस पुरान सबसे की प्लेयर है, आपको पता ही है। उनके साथ अमीर जंगू मोस्ट लाइकली ओपनिंग करेंगे। अमीर जंगू जिनको नहीं पता, ये trinidad के लिए, Trinidad and Tobago Red Steel की टीम के लिए भी खेल चुके हैं। इसके बाद ही आपको बता दूं ट्रिनबैगो नाइट राइडर्स इनफैक्ट मुझे कहना चाहिए, जो रिसेंटली आपको सीपीएल की टीम दिखी थी और वहां पे भी खेल चुके हैं, ठीक है। कमिल पुरान है, ये भी प्लेयर अच्छे हैं, बल्लेबाजी कर लेते हैं, अच्छे इनके रिकॉर्ड है। Iraq Thomas one of the fastest players है, काफ़ी तेज़ खेलते हैं, फास्टेस्ट रन मामले में। 21 बॉल में 100 अगर कोई कर दे तो आप समझ सकते हो वो काफ़ी तगड़ा प्लेयर है। नीचे अभी आपको दिखाऊंगा। बाकी मारियो बेलकॉन है, रमरान है, टेनन सिंस है जो क्वालिटी ऑलराउंडर है, विशान जगेसर है, क्रिस्टोफर विंसेंट है जिनका रिकॉर्ड अच्छा है, या फिर नामिर सोयपोल, ये दोनों भी खेल सकते हैं, दोनों अच्छे बॉलर हैं। Then Sion Hackett है, यंग प्लेयर, अभी रिसेंटली अंडर 19 वर्ल्ड कप खेल के आए हैं। जस्टिन जोसेफ है और यहाँ पे सोलोमन है। अब सबका रिकॉर्ड एक एक बारी देखते हैं, हमें इससे रियलाइज होगा कौन सा प्लेयर इंपॉर्टेंट है और कौन सा नहीं। दोस्तों निकोलस पुरान अभी आपको पता है भारत आए थे, इंडिया के सामने सीरीज खेली, 61, 62, 61 किया, रिकॉर्ड काबिले तारीफ है। I think आप सब समझेंगे कि ये कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के सबसे नंबर 1 दावेदार हैं। Then अमीर जंगू है जिनका लिस्ट रिकॉर्ड आप देखो, थर्टी नाइन मैच में eight forty three run, highest sixty nine, बाईस का एवरेज पचास है पाँच, स्ट्राइक रेट sixty three. T twenty दो हज़ार उन्नीस में जो खेले थे उसमें चार मैच में वन फोर्टी थ्री, पैंतीस की एवरेज से स्ट्राइक रेट एक सौ तीस, चार मैच में चार ओवर भी कर दिए, एक विकेट भी है। ये ऑफ स्पिन भी डाल लेते हैं, डोमेस्टिक सर्किट में बॉलिंग करी है, ये गिवन कहाँ पे विकेट कीपिंग सेक्शन में, और एक्चुअली थोड़ी सी ऑफ स्पिन कर सकते हैं जरूरत पड़ने पे। इन्होंने सीपीएल में दो मैच में पच्चीस ही रन किया, स्ट्राइक रेट ओनली एट्टी का था, बट प्लेयर अच्छे हैं। लीवर्ड आइलैंड्स की टीम के लिए ये खेलते हैं। आप ये समझो कि छः जो मेन टीम्स है या आठ ही इनफैक्ट लगा लो आप वेस्ट इंडीज़ की जो मेन टीम्स है उनमें से एक का ये हिस्सा है, एक आइलैंड का, ठीक है। तो यहाँ पे अमीर जंगू एक बढ़िया प्लेयर है। एरन एल्फ्रेड है, रिकॉर्ड एवरेज ही था, चार मैच में इक्कीस रन थे, हाईएस्ट उन्नीस, बल्लेबाजी भी थोड़ी नीचे करते हैं, हालांकि इनकी फील्डिंग के लिए ये जाने जाते हैं। अगर आप इनको देखोगे आपको लगेगा यार कितने तगड़े प्लेयर है, क्योंकि इनकी बॉडी शॉडी बहुत अच्छी है, काफ़ी अच्छी स्ट्रॉन्ग बिल्ट है और मेरे हिसाब से पावर हिटर का रोल करेंगे या फिनिशर का। आप देखो टी टेन है, ऊपर आ जाए कुछ कह नहीं सकते। इराक थॉमस, इसका बंदे का आपको बताना चाहूँगा, इसने रिसेंटली जो लेटेस्ट ओडीडी खेला था अपना उसमें 143 किया था 90 बॉल्स में। इसके अलावा 21 बॉल 100 इन्होंने किया था 2016 में, एक डोमेस्टिक लोकल मैच था, लेकिन तब ये काफ़ी प्रेज हुई थी। आप इवन देखोगे जब इनका नाम आप एक बार सुनोगे तो आपको लगेगा यार ये तो प्लेयर हम जानते ही नहीं, लेकिन यकीन मानिए इन्होंने बहुत अच्छी बल्लेबाजी करी है और थोड़ा सा कॉन्ट्रीब्यूट बॉल से भी कर सकते हैं। Can be the find of the tournament. Kamil Puran है, रिकॉर्ड इनका भी अच्छा है, 2019 में चार मैच में एक सौ अड़तालीस रन, सैंतीस की एवरेज, स्ट्राइक रेट एक सौ बयालीस, यंग प्लेयर है, थोड़ा हाइट छोटा है इसलिए पॉकेट रॉकेट इनको मैंने नाम दिया। मारियो बेलकोन है, काफ़ी पुराने प्लेयर है, आपको बता दूं ट्रिनिडाड के लिए खेल चुके हैं, पांच मैच में 89 रन है, हाईएस्ट ऑफ यहाँ पे 89 के बाद हाईएस्ट ऑफ 31। और सेकेंड डिवीजन में जो सेकंड डिवीजन टी ट्वेंटी है वो हमेशा लोअर डिवीजन हुआ, ठीक है, यानी कि फर्स्ट के मुकाबले। यहाँ पे रिकॉर्ड मोस्टली प्लेयर्स का ना आपको अच्छा दिखेगा। तो कई लोग क्या कर रहे हैं अपनी वीडियोस में यही रिकॉर्ड दिखा रहे हैं और कह रहे हैं ये प्लेयर बहुत शानदार है। क्वालिटी अगर मैं आपको कहूँ कि यार ये प्लेयर का रिकॉर्ड आप देखो आपकी सिटी का, मान लो आज धर्मशाला में मैच है, मैं कहूँ कि ये प्लेयर धर्मशाला के लिए खेलता है, धर्मशाला का ये प्लेयर देखो कितना तगड़ा है धर्मशाला का रिकॉर्ड दिखा के। अब दूसरा प्लेयर जो है हिमाचल में के लिए खेल रहा है, वो स्टेट के लिए खेल रहा है, उसका रिकॉर्ड थोड़ा कम उससे दिख रहा है, तो यार ये भी तो समझो वो हायर लेवल पे खेल रहा है। तो ये जो सेकंड डिवीजन के स्टैट्स है ये मैक्सिमम प्लेयर के आपको अच्छे मिलेंगे, लेकिन ये आपको ये बता देगा कि ये बल्लेबाजी करते हैं, मेन गेंदबाजी पार्ट टाइम करते हैं, ठीक है। हालांकि यहाँ पे शत्रुघ्न रमब्रान है, ये भी थोड़ा नीचे ही आते हैं, रिकॉर्ड ठीक है। और आप कहोगे कि यार ठीक ठाक प्लेयर लग रहे हैं, रीड कर सकते हो, दो मैच में टी ट्वेंटी में सिक्सटी नाइन और दो मैच में बयालीस रन, स्ट्राइक रेट ठीक रहा था one thirty eight. Terence Hind quality bowler हैं, इनफैक्ट बॉलिंग से ज़्यादा जाने जाते हैं, लेकिन बल्लेबाजी से भी रन कर लेते हैं, ट्रिनिडाड टीम के लिए रेगुलर हैं। छः मैच में नौ विकेट है, तैंतीस रन है, लेकिन इनकी बल्लेबाजी आई है दो, चार बार, जिसमें से दो बार ये not out गए हैं। सो ये प्लेयर आपकी टीम में रहना चाहिए। क्रिस्टोफर विंसेंट है, बॉलर है जो थोड़ी बल्लेबाजी भी कर लेते हैं, दो हज़ार अठारह में एक ही टी ट्वेंटी खेला, वहाँ पे चार ओवर करके एक विकेट है। डिवीजन टू में इनका भी रिकॉर्ड काफ़ी शानदार है। Then Vishan Jagessar है, टी ट्वेंटी दो हज़ार उन्नीस में चार मैच में इनके सत्रह ही रन है, लेकिन ओवर देखो बॉलिंग बहुत तगड़ी करते हैं, चार मैच में चौदह ओवर चार विकेट, ठीक है। ये हल्का सा बल्लेबाजी भी कर लेते हैं, स्टैट्स में आपको लगेगा यार क्या है, लेकिन ये आ रहे थे रेगुलरली फोर डाउन पे। अब वो फोर डाउन पे देख के मुझे पता है क्या समझ आया कि यार कुछ तो बात होगी, तभी तो इनको ऊपर प्रमोट कर रहे हैं बल्लेबाजी में।
बाकी जस्टिन जोसेफ चार मैच में अगेन पूरे ओवर किए हैं, दस विकेट है। ये इनके मेन बॉलर होने चाहिए मेरे हिसाब से। बाकी इन्होंने रिसेंटली 2018 टी ट्वेंटी दो हज़ार अठारह में भी टी ट्वेंटी खेला था 2019 से पहले, वहाँ पे भी बॉलिंग से ही जाने गए थे। तो ये ऐसे प्लेयर मुझे लग रहा है एट से नाइन डाउन वाले जो बॉलिंग करके देंगे। नमीर चौपॉल, जिनको नहीं पता, इनका पूरा इंटरव्यू मैंने देखा है। ये सुनील नारायण और ग्रैम स्वैन को काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हैं। ग्रैम स्वैन इंग्लैंड के कमेंटेटर है अभी की डेट में और उनके बहुत अच्छे स्पिन बॉलर रह चुके हैं। 2015 में आखिरी खेले थे ये सेकंड लेवल पे, वहाँ पे इन्होंने तीन मैच में दो विकेट लिया था, चौरासी रन किए थे। Good bowler who can bat, ठीक है, मैं ये नहीं कह रहा ये बहुत अच्छे बल्लेबाज हैं, इनके स्टैट्स से आपको शायद लगे, लेकिन बॉलर अच्छे हैं बहुत ज़्यादा, अपनी बॉलिंग के लिए बहुत ज़्यादा जाने जाते हैं, ठीक है। स्टीफन सोलोमन एक मैच किया, तीन विकेट लिए, बॉलिंग इनकी भी इस मैच में ठीक थी, ज़्यादा रिकॉर्ड था नहीं। रियान बंधु है, more of a bowler who can swing bat, ये भी बॉलिंग से ज़्यादा जाने जाते हैं। इनका मुझे स्कूल लेवल का ही रिकॉर्ड मिल पाया, ये ज़्यादा खेले नहीं है, अंडर ट्वेंटी लेवल पे, यूनिवर्सिटी लेवल्स पे खेले हैं, वहाँ इन्होंने ऑलराउंडर का काम किया है। जनरली यहाँ पे आप बॉलिंग से एक्सपेक्ट ज़्यादा करना। सियन हैकेट है, रिसेंटली अभी अंडर नाइनटीन वर्ल्ड कप में खेले हैं, आपको बता दूं वेस्ट इंडीज़ को रिप्रेजेंट किया है। इन्होंने बोला है कि इनको वैसे तो बॉलर के तौर पर ही रखा गया था, बट इनको उन्होंने बोला कि वो अपनी बल्लेबाजी पे बहुत कम कर रहे हैं और ऑलराउंडर के तौर पर खुद को देख रहे हैं। रिसेंटली उन्होंने अट्ठाईस प्लस तीन, अट्ठाईस रन किए, तीन ओवर भी किए इंग्लैंड के आगे, लेकिन विकेट नहीं मिला था, ठीक है। डी क्रूइकशैंक, ये मेरी वीडियो का जब सब काम हो गया था उसके बाद स्क्वाड में ऐड हुए हैं, पहले स्क्वाड में ऐड ही नहीं थे। पैंतीस वर्षीय right hand batsman, right arm medium pacer, former player of Trinidad. जो मैं बोल रहा हूँ ना फॉर्मर प्लेयर ऑफ ट्रिनिडैड, वो ट्रिनिडैड के आइलैंड के लिए खेला है। अब ये ट्रिनिडैड की इंटरनल लोकल लीग है, ये आप समझो मैं कह रहा हूँ हिमाचल के लिए बंदा खेला हुआ है, अब हिमाचल के अंदर कोई लीग हो रही है, या मान लो अगर आप तमिलनाडु से हो, तमिलनाडु के लिए कोई खे, खेल रहा है और अब तमिलनाडु के अंदर की टीएनपीएल चल रही है, तो ऐसा सा हिसाब है। तो ये अब अंदर की लीग है, तो जो बंदा टीएनपीएल में खेला है उसके लिए तो काफ़ी एडवांटेज रहेगा ना। पाँच मैच में नब्बे रन, पाँच मैच में इसके विकेट्स भी हैं अच्छी खासी। ये ओडीडी का रिकॉर्ड है, ये चीज़ का ध्यान रखना। सो ये बंदा आपकी टीम में रह सकता है। अब हम बात करते हैं बीएलडी की प्रोबेबल इलेवन। देखो इनकी टीम में कुछ एक्साइटिंग प्लेयर्स है, जैसे जाइड गुली, पहला नाम जो मैं ले रहा हूँ गुली भैया, इनका सिलेक्शन कुछ नहीं है, ठीक है। ये आपको कहाँ दिखेंगे, बॉलिंग सेक्शन में। प्लेयर अच्छे हैं और काम इनका उल्टा है, बल्लेबाजी करते हैं, बॉलिंग भी कर लेते हैं स्पिन, बट इनकी बल्लेबाजी बहुत अच्छी है। I think ये अंडर नाइनटीन वर्ल्ड कप भी खेले हैं। इनमें से कुछ प्लेयर्स हैं जो दो हज़ार सोलह अंडर नाइनटीन वर्ल्ड कप के चैंपियन भी रहे हैं। I think उस टाइम हेटमायर भी वेस्ट इंडीज़ की ही टीम में थे, तो उनके साथ के हैं। लैंडल सिमंस के साथ एक्सपीरियंस स्टीवन कटवारू यहाँ पे विकेट कीपिंग और ओपनिंग करेंगे। मैं देख रहा था कि लोग इनका देख रहे थे लिस्टे रिकॉर्ड, ठीक है, कि बीस मैच में ग्यारह ही या नौ बार ही बल्लेबाजी आई है, तो ये तो भाई नीचे फाइव डाउन पे आएंगे। अरे भैया टी ट्वेंटी में ये ओपनर और वन डाउन है, तो टी टेन में भी मैं वही एक्सपेक्ट करता हूँ, ठीक है। तो मैं आपको क्लियर कर देता हूँ, वो एक्सपर्ट्स जो एक्चुअली पैसे देकर टीम करते हैं उनके ये वर्ड्स थे, तो मैं बता रहा हूँ आपको क्या लेवल होता है उनका भी जो पैसे देकर टीम दे रहे हैं, ये रिसर्च था उनका। इसिया राजा है, जाइड गुली है, नवीन स्टीवर्ट काफ़ी फेमस प्लेयर है, सीपीएल में खेल चुके हैं, टीशॉन कैस्ट्रो का नाम काफ़ी चल रहा है, इक्वा क्रेग है, अगेन ये मोर ऑफ बल्लेबाज है, I think given bowling में है, Rayad Emrit world class allrounder, world class क्यों बोल रहा हूँ क्योंकि इस लेवल पे यही वर्ल्ड क्लास ऑलराउंडर है, ठीक है। खारी प्यार है, वेस्ट इंडीज़ को भी रिप्रेजेंट कर चुके हैं, शेरन लुइस, और फिर सरजू और अंशिल भगन में से कोई ये खेलेगा। अंशिल भगन को बल्लेबाजी सेक्शन में दिया हुआ है, लेकिन ये भजन घर पे करेंगे क्योंकि ये बॉलिंग बहुत तगड़ी करते हैं, ठीक है।
अभी दोस्तों इनका नाम गिवन बल्लेबाजी में है, काम बॉलिंग से है, तो आप समझ सकते हो हर प्लेयर के बारे में क्यों जानना जरूरी है। स्टीवन कटवारू, बहुत ज़्यादा आपको बता दूं कि विकेट कीपिंग के तौर पर स्टार्टिंग में फेमस हुए थे, अंडर नाइनटीन वर्ल्ड कप 2012 में भी खेले थे, विराट कोहली से भी मिल चुके हैं। सीपीएल 2017 में इन्होंने गयाना को रिप्रेजेंट किया था, former West Indies under 15 captain, Trinidad के अंडर 19 कैप्टन है। लिस्ट मैचेस में रिकॉर्ड कुछ खास नहीं है। वैसे आपको बता दूं टी ट्वेंटी मैचेस में ये टॉप ऑर्डर में आ जाते हैं, टी ट्वेंटी मैचेस में रिकॉर्ड अच्छा है, लोगों ने इतना रिकॉर्ड देखा है, हमने देखो कितना देखा है। 2016 टी ट्वेंटी में क्या किया, 17 में टी ट्वेंटी में क्या किया, 18 में टी ट्वेंटी में क्या किया, सब में देखो स्ट्राइक रेट अच्छा है, चौके छक्के भी लगा लेते हैं। Lendl Simmons needs no introduction, 37 year old West Indies batsman, Mumbai Indians को आईपीएल में जिता चुके हैं, आईपीएल में जीत चुके हैं उनके साथ। 292 मैचेस, 7756 रन, 29 की एवरेज, ज़रूरत पड़ने पे बॉलिंग भी कर सकते हैं। ये टूर्नामेंट ऐसा है, ये प्लेयर यहाँ पे बॉलिंग भी कर जाते हैं। आपको विंसी याद होगी, मैंने यही बोला था first match ever of Vincy Premier League season 1, यहाँ पे सुनील अम्ब्रिस ने दो ओवर डाल के 2-3 विकेट निकाल लिए थे। I guess कुछ ऐसा ही सीन था। So imagine that. Christian Thurton है, 4 मैच में 85 run, highest of 60, average of 21.25, strike rate 89, 50 is 1, चौके 4 छक्के 3, ठीक है, ठीक ठाक रिकॉर्ड है। डैनियल ओसाउना का एक ही मैच का रिकॉर्ड है, 2 ओवर में उन्होंने 0 विकेट ली है। अंसिल भगन 5 मैच में 13 ओवर 7 विकेट, अगेन जैसे मैंने बताया इनका रिकॉर्ड बॉलर के तौर पे है, बल्लेबाजी पे तो कुछ किया ही नहीं, पता नहीं क्यों इनको बल्लेबाजी में गिवन है। आईसीआर राजा एक प्लेयर है जो मोस्ट रिसेंटली डेब्यू किए हैं ट्रिनिडैड के लिए फर्स्ट क्लास टूर्नामेंट्स में, ठीक है, यानी कि ये अपने आगे के लेवल पे भी खेल रहे हैं। Currently in squad of Trinidad देखो मैंने लिखा हुआ है, ठीक है, ये ओपन भी आ सकते हैं, वन डाउन भी, लेकिन सिचुएशन जैसी चल रही है टीम की मुझे वन डाउन लग रहे हैं। लिस्ट है 3 मैच 73 रन है, एवरेज ऑफ 36, थोड़ी सी बॉलिंग भी करी है। अब टी ट्वेंटी रिकॉर्ड देख लो, 2019 का रिकॉर्ड अच्छा है बल्ले से, गेंद गेंदबाजी का नहीं है कहीं, बल्लेबाजी से यहाँ पे भी अच्छा है, तो ये बल्लेबाजी से ही मेन है और रिकॉर्ड इनका हर जगह अच्छा है। स्ट्राइक रेट देखोगे तो डिसेंट ही है क्योंकि ये थोड़े टेस्ट मैच टाइप के प्लेयर माने जाते हैं। ईसाया विलियम्स का मुझे कोई रिकॉर्ड नहीं मिला, मेरे हिसाब से तो इनफैक्ट ये कोई सेलिब्रिटी है जो दूसरे स्पोर्ट्स के हैं, इनको यहाँ पे टीम में बुलाया गया। जैसे ये बेसबॉल के प्लेयर मेरे को यूएसए में एक मिले थे जो ऐसिया विलियम्स नाम के थे, so I am not so sure ये वही प्लेयर है या नहीं, तो मैं आपको 100% नहीं बोल सकता, बट इनका कोई रिकॉर्ड अवेलेबल नहीं था। खारी पियर वेस्ट इंडीज़ के लिए खेल चुके हैं, ट्रिनिडैड की टीम के लिए खेलते हैं, सीपीएल में बॉलिंग अच्छी करते हैं। यहाँ पे इनका बल्लेबाजी से भी रोल रह सकता है, लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स करते हैं, mainly a bowler who can bat a bit, ठीक है। एक उनके पास फर्स्ट क्लास में शतक भी है, एवरेज भी 24 की है, जिससे आपको आइडिया देगा थोड़ी बॉलिंग के साथ बल्लेबाजी भी कर लेंगे। टीशॉन कैस्ट्रो, इनका क्लब लेवल का ही देखो, ये जब मैं कह रहा हूँ ना लेस डोमेस्टिक लीग, तो ये डिवीजन 2 आ जाती है, वहाँ पे देखो परफॉर्मेंस 6 मैच में 260 86 का एवरेज, 7 विकेटें। इसको देख के तो आपका मन करेगा भैया कैप्टन बना देते हैं, ठीक है, प्लेयर अच्छे हैं, कोई शक नहीं है। ऊपर वाले लेवल पे 4 मैच में 46 23 की एवरेज और 4 विकेटें भी हैं, वहाँ ठीक ठाक परफॉर्मेंस है, यहाँ तो भैया मेन प्लेयर बन के निकल रहे हैं। नवीन स्टीवर्ट सीपीएल में बारबाडोस के लिए खेल चुके हैं, गयाना के लिए खेल चुके हैं, I think ये चैंपियन भी बन चुके हैं एक बार सीपीएल के, if I am right. 38 year old player है, 32 मैच में एक सौ तिरसठ रन, हाईएस्ट 33, एवरेज 13 का ही है। बॉलिंग में देखोगे काफ़ी बॉलिंग करी हुई है, 13 विकेट है, तो ये क्वालिटी ऑलराउंडर बन सकते हैं। रियाद एमिरेट तो क्वालिटी ऑलराउंडर है ही, आपने इनको कई बार खेलते देखा है दूसरी लीग्स में भी, कनाडा टी ट्वेंटी लीग जो हुई थी, ग्लोबल टी ट्वेंटी लीग, वहाँ पे भी इन्होंने मेरे को याद है रन किए थे।
तो कहीं ना कहीं मेन बॉलर है जो कि स्ट्राइकिंग एबिलिटी रखते हैं, तेज़ी से रन भी कर सकते हैं। ये डेथ में बॉलिंग भी आ सकते हैं, तो इनको इग्नोर मत करना। चालीस साल के प्लेयर हैं, सीपीएल टीम को खेल तो चुके हैं सेंट किट्स के लिए, उनको कैप्टन भी कर चुके हैं, इमेजिन। शेरन लुइस ओडीडी में चार मैच में जीरो रन और पांच विकेट है, रिकॉर्ड इनका भी ठीक है। अंडर नाइनटीन वेस्ट इंडीज़ के प्लेयर रह चुके हैं, लेफ्ट आर्म फास्ट है, नेट बॉलर रहे हैं ट्रिनबैगो नाइट राइडर्स के लिए और उनको ट्रेनिंग करते हैं, ठीक है, उनके साथ ट्रेनिंग करते हैं, उनको नहीं, ठीक है। तो शेरन लुइस का ध्यान रखना। अब ये जाइड गूली, मुझे बहुत प्यारा नाम लगा इनका, गूली भैया, ठीक है। ये 2016 अंडर नाइनटीन वर्ल्ड कप के चैंपियन रह चुके हैं, left hand batsman, right arm off spinner है, more of a batsman who can contribute with ball. और गिवन कहाँ पे है, बॉलिंग सेक्शन में। ये आपको टू से थ्री डाउन भी आते दिख सकते हैं। छः मैच में बयालीस रन, इक्कीस की एवरेज, स्ट्राइक रेट सौ, छक्के चार हैं और दो विकेटें हैं। छक्के चार का ये मतलब है कि भैया यहाँ काम आ सकते हैं टी टेन लीग में। अदर डोमेस्टिक, वही लोअर लेवल लीग आ गई, जैसे हमने इनका देखा था ना। आप समझो, आप रिकॉर्ड सिर्फ पढ़ना नहीं होता रिकॉर्ड को, क्या लेवल पे खेला गया है, क्यों उतना रिकॉर्ड अच्छा है। ये देखो, ये जो इनका रिकॉर्ड है छः मैच में दो सौ साठ वाला, उसी टूर्नामेंट में जायड गुली ने छः मैच में आठ मैच में टू सिक्सटी नाइन किए, तिरपन की average, highest fifty nine, strike rate एक सौ सत्तर, चौके छक्के भी लगाए, विकेटें भी इन्होंने आठ मैच में आठ निकाली है। और आप रिकॉर्ड देखो दूसरा भी, यहाँ पे भी छः मैच में एक विकेट है और रन भी किए हैं। सो आप समझ सकते हो कहीं ना कहीं इनका रिकॉर्ड अच्छा है। और ये अभी अभी trinidad की फर्स्ट क्लास टीम के भी पार्ट हैं, जहाँ ये बल्लेबाज के तौर पे खेलते हैं। इन्होंने रिसेंटली शतक भी किया है, चार फर्स्ट क्लास मैचेस में एक हंड्रेड भी है इनकी। Then करविन सरजू है, इनके नाम में ही सर है, रविंद्र जडेजा के थोड़े भाई तो नहीं है क्या ये? चार मैच में आठ विकेट है दो हज़ार अठारह के ओडीडी में, टी ट्वेंटी में दो हज़ार उन्नीस में पाँच मैच में पाँच विकेट है। Then इक्विक रेक है जिनको गिवन है बॉलिंग में और ये कर चुके हैं ओपनिंग अपनी क्लब के लिए। तीन मैच में इकसठ रन, बीस की एवरेज, तीन मैच में दो ओवर एक विकेट। ये बंदा करता है मेन बल्लेबाजी, नाम कहाँ गिवन है बॉलिंग में, और ये बंदा थोड़ा तेज़ खेलने के लिए भी जाना जाता है। दोस्तों इनके स्टार प्लेयर्स रहेंगे लैंडल सिमंस, खारी पियार और रियाद एमिरेट, इनको स्मॉल लीग में मिस मत कर देना। दोस्तों मैंने फुल नाइट जाग कर ये स्टैट्स किए हैं, तो उम्मीद करूँगा आप समझोगे कि कितनी स्ट्रगल हुई है मुझे। इनफैक्ट मैंने यहाँ पे ये वीडियो बहुत लेट रिकॉर्ड किया है, स्टैट्स तो मैंने फुल नाइट में ही कर लिए थे, बट मैं उसके बाद थोड़ा गंभीर सोच में चलेगा क्योंकि मैच में क्लैरिटी नहीं है। This is a very risky match, small league के लिए खेलना है, I don't recommend, but खेलना है, चुल है आपको मेरी जैसी तो थोड़ा खेल सकते हो, ठीक है। लेकिन खेले वही जो हारना भी अफोर्ड कर सकता है, मैं पहले बता देता हूँ, क्योंकि मैं कुछ नहीं कह सकता ये कटवारू नौ परसेंट वाला सबका काट दे और अमीर जंगू आपको अमीर बना दे दस परसेंट में। ये बंदे ने अगर बॉलिंग कर दी चार ओवर, सब मुंह देखते रह जाएंगे, और चार ओवर तो कैसे ही करेंगे। पीयूष भाई आपको क्या हो गया है, टी टेन है, दो ओवर तो कर सकते हैं, दो ओवर कर दी तो सब मुँह देखते रह जाएंगे कि ये कहाँ से बॉलिंग कर गया विकेट कीपिंग सेक्शन वाला, तो ध्यान देना। अब देखो निकोलस पुरान मुस्कुरा रहे हैं क्योंकि उनको पता है इनसे बड़ा कोई खिलाड़ी नहीं है यहाँ पे। निकोलस पुरान को तो हमने ले लिया है। अमीर जंगू कटवारू दोनों को ले सकते हो, कटवारू ओपनिंग पे आ सकते हैं, विकेट कीपिंग भी करते हैं, दो काम हो गए। Amir Jangoo most likely wicket keeping नहीं करेंगे, बल्लेबाजी कर सकते हैं ओपनिंग या वन डाउन पे, प्लस ये ओवर भी करते हैं आपको दिख जाएंगे। तो अमीर जंगू अमीर बना सकते हैं, ये ग्रैंड लीग में तो ये दोनों रहेंगे ही हमारे, ठीक है। एल्फ्रेड भैया का रिकॉर्ड उतना अच्छा नहीं है, मैं पहले बता चुका हूँ, हैवी बिल्ट है, मैंने इनको देखा भी तो भैया तगड़े हिटर लग रहे थे देखने में। बल्लेबाजी इनकी नहीं देखने को मिली मुझे, फील्डिंग देखने को मिली, फील्डिंग बहुत तगड़ी है। पीयूष भाई ये विकेट कीपर में गिवन है, हाँ, लेकिन इनके जो थ्रोज हैं मैंने देखा ये हर मैच में विकेट कीपिंग नहीं कर रहे थे। अब देखो एलबीजी की टीम में खुद तीन विकेट कीपर हैं, तो ये खेलते भी हैं तो विकेट कीपिंग के कम चांस है, लेकिन इतने बढ़िया थ्रोज, इतनी बढ़िया फील्डिंग इनकी, बहुत ही बढ़िया लेवल की। दोस्तों बल्लेबाजी में लैंडियल सिमंस है, ये भी मुस्कुरा रहे हैं, इनको भी पता है ये चैंपियन है, इनको हमने ले लिया। अब दोस्तों यहाँ पे इराक थॉमस हैं, जिनका मैंने बताया था 21 बॉल शतक और 150 भी किया था अराउंड 90 बॉल्स में, तो इनको मैंने ले लिया, ठीक है। ये थोड़ा बहुत बॉलिंग से भी कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। थर्टन का रिकॉर्ड एवरेज ही लगा मुझे, आइजैक विलियम्स का मुझे मिला नहीं, ये पंद्रह परसेंट कौन है मुझे नहीं पता। पुरान का रिकॉर्ड मुझे अच्छा लगा, ठीक है, बल्ले से अच्छा है, पावर छोटे रॉकेट कह सकते हो आप इनको। डी क्रूइक शैंक, इनका अभी अभी एडिशन हुआ है इसलिए दो परसेंट सिलेक्शन है। यार प्लेयर का रिकॉर्ड बढ़िया लगा मुझे, बॉलिंग भी कर सकता है ये बंदा, तो ये क्रूइक शैंक एक अच्छा प्लेयर बन सकता है। भगन तो है ही बॉलर, इनको भगा रहे हैं पता नहीं क्यों यहाँ पे बल्लेबाजी सेक्शन में, जबकि ये हैं बॉलर, ठीक है। आई राजा है, इनका भी रिकॉर्ड अच्छा है यहाँ पे आइजल राजा का, इनफैक्ट आइजिया राजा ऐसा नाम है इनका। आइजिया राजा के बारे में आपको मैं बताना चाहूँगा कि इनका भी रिसेंटली डेब्यू हुआ है ट्रिनिडेड की टीम के लिए, तो हाई लेवल पे ये भी खेले हुए हैं, ये कम सिलेक्टेड हैं लेकिन ये प्लेयर भी वन से टू डाउन आ सकता है। रिकॉर्ड आपको मैंने दो तीन साल का टी ट्वेंटी का दिखाया है इनका, तो ये वन परसेंट वाला आपका हाई सिलेक्टेड प्लेयर बन के कुछ काम कर सकता है। डीओ सोना का रिकॉर्ड नॉर्मल था, बेलकन एक हिटर है, इनको ट्राई कर सकते हो, रैम्ब्रा नीचे आएंगे। सो ये दो तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा ही। थर्ड में मैं थोड़ा कंफ्यूज हूँ क्रुइक शैंक, पुरान और राजा में। अगर तो हमें कोई क्रेडिट इशू नहीं आता तो हम आके देख लेंगे किसको सिलेक्ट करना है। फॉर the timing allrounder में ये तीन जिसकी फोटो लगी है ना वो तो हर प्लेयर ले लो। अब अब ऑब्वियसली इनकी भी लगी है, पीयूष भाई इनको भी ले लो, लेकिन समझो ये प्लेयर कहीं ना कहीं पहले आ चुके हैं तभी इनकी फोटो लगी है, मतलब प्लेयर फेमस है। ये लॉजिक बहुत घटिया हुआ, लेकिन मैंने आपको रिकॉर्ड भी बताया, ये शॉर्टकट था। अगले मैचेस भी अगर आप खेल रहे हो, ठीक है। अब रियाद एमिरेट है, क्वालिटी ऑलराउंडर है, सेंट किट्स के लिए खेल चुके हैं, खारी पे ट्रिनिडेड के लिए खेल चुके हैं, टेरेंस हिड्स बहुत अच्छे बॉलर हैं, ट्रिनिडेड के फास्ट बॉलर हैं और साथ में आपको बॉलिंग के साथ साथ बल्लेबाजी भी करके देंगे, ठीक है। अब इनको ले लिया ना अगर, तो हमारे पास अब ऑलराउंडर अगर हम और ले लेते हैं तो हमारे पास विकेट कीपिंग की ऑप्शन ही खत्म, अमीर जंगू और कटवारू की, ये एक इशू है, ठीक है। विंसेंट बॉलिंग से बहुत शानदार रिकॉर्ड रखते हैं, बल्लेबाजी से नहीं बॉलिंग से रखते हैं। जगेसर भी बॉलिंग से, कैस्ट्रो का रिकॉर्ड बल्ले और गेंद दोनों से अच्छा है, ठीक है। नवीन स्टीवर्ट सीपीएल के फॉर्मर प्लेयर हैं, इन दोनों को भी ले सकते हो। जोसेफ साहब का रिकॉर्ड मुझे बॉलिंग से ही अच्छा लगा, तो ये मोस्टली जो सभी हैं बॉलिंग से ही खेले जाएंगे। स्टीवर्ट और कैस्ट्रो इनमें अच्छे प्लेयर्स हैं, ये सीपीएल खेल चुके हैं, इनका रिकॉर्ड आपको मैंने दिखाया था, कैस्ट्रो का काफ़ी अच्छा है। सो यार यहाँ मैं कंफ्यूज हूँ, इन दोनों को लें या अमीर जंगू को, क्योंकि मुझे बहुत फीलिंग आ रही है अमीर जंगू बॉलिंग करके विकटें ना निकाले, और ये बॉलिंग नहीं भी करता तो ये बंदा ट्रिनिडेड के लिए ओपनिंग कर चुका है सीपीएल में, वहाँ कामयाब नहीं हुआ था, लेकिन वो लेवल भी तो कितना हाई है, ठीक है, ये चीज़ समझो, ठीक है। बॉलिंग में आके मैंने दोस्तों यहाँ पे ऑप्शंस बहुत है। सबसे पहले मैंने स्वीप बॉल को ले लिया, जो कि मैंने बताया था नारायण और स्वैन को काफ़ी मानते हैं, स्पिन बॉलर हैं जो थोड़ी बल्लेबाजी भी कर लेते हैं। देन दोस्तों क्रेग हैं जो एक्चुअली बल्लेबाज हैं, नाम इनका यहाँ पे गिवन है। हैकेट हैं जो थोड़ी बहुत फास्ट बॉलिंग करके देंगे आपको, I think left armour है if I am right, और साथ में आपको ये बल्लेबाजी भी करके देते हैं। ठीक है, मैं थोड़ा कंफ्यूज हो रहा हूँ यहाँ पे एक लुइस और इनमें कि कौन लेफ्ट आर्मर थे, मैंने आपको स्टैट्स में बताया था लेकिन, ठीक है।
देन यहाँ पे बंधु भाई का थोड़ा सा रिकॉर्ड ठीक ठाक ही है, उतना खास नहीं। सरजू का बॉलिंग से रिकॉर्ड है, लेकिन गुली साहब ये बल्ले से रिकॉर्ड रखते हैं तगड़ा। बॉलिंग थोड़ी सी कर सकते हैं स्पिन, बट बल्लेबाजी इनकी तगड़ी है। दोस्तों अभी मैंने यहाँ पे क्या किया है, सुईपॉल हैकेट और एस लुइस को लिया, जो मेरे हिसाब से पूरे ओवर डालने चाहिए। अभी दोस्तों हमें दो प्लेयर पिक करने हैं, एक बल्लेबाजी में एक गेंदबाजी में। अब देखो यहाँ पे आपको कोई क्रेडिट इशू नहीं है, मैंने कैस्ट्रो को पिक कर लिया। बल्लेबाजी में दोस्तों यहाँ पे हम पुरान, क्रुइकशैंक और राजा, आइसक राजा में से ले सकते हैं। तो अभी हम के पुरान को पिक कर लेते हैं, ये बनती है हमारी टीम। जंगू भाई का प्लीज़ भैया ध्यान रखना, कटवारू का ध्यान रखना, दस परसेंट जनता ने लिया, लेकिन यही अमीर जंगू आपकी जंग में आपको अमीर बना सकते हैं, प्लीज़ गौर करना। ये टीम का प्रीव्यू है। As I already said this is a risky match, even I can say that कि इस मैच में कुछ भी हो सकता है। पहले मैचेस थोड़ा देखना ही बेहतर है। बाकी आपको भी अगर चुल है मेरी तरह तो ये वीडियो आप ही के लिए है। तो यहाँ पे मेरे को पता है इतने व्यू नहीं आएंगे, लेकिन मैंने ये वीडियो नॉलेज सीकर्स के लिए बनाया क्योंकि मेरे को खुद को टेस्ट करना अच्छा लगता है। This is a big test for me. Captaincy wise captaincy के बारे में बात करूँ तो देखो निकोलस पुरान और लैंडल सिमंस एक ऑप्शंस आ रहे हैं जो स्मॉल लीग में 90 परसेंट जनता कर लेगी और बनते भी हैं। लेकिन ग्रैंड लीग में एमरिट मतलब नंबर वन कैप्टनसी, यहाँ पे खार प्यार भी ठीक है। देन जो अननोन प्लेयर्स हैं उसमें अमीर जंगू, ठीक है, मैं अमीर जंगू का नाम ले रहा हूँ, मेरा मन बहुत है स्मॉल लीग में भी लेने का। तो ये कुछ ऑप्शंस हैं, इनको आप ट्राई करो, जो सारी बातें हैं उनको फॉलो अप करो और अपनी बढ़िया से बढ़िया टीम बनाओ। Don't look at my team, मेरा जो टीम वाला पार्ट था, एक्सप्लेनेशन वाला पार्ट था, उस पर फोकस करो। All the best, take care, next video में मिलेंगे वेरी सून।